अज्ञात वाहन की टक्कर से यवतमाल जिले के दिग्रस तहसील के अंतर्गत आने वाले कलगांव फाटे के पास एक हिरण की मौत का मामला सामने आया है। गुरुवार को सामने आई इस घटना के बाद वन विभाग ने पंचनामा कर अज्ञात वाहन चालक के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया है।
दिग्रस तहसील के तहत आने वाले कलगांव फाटा के करीब गुरुवार 30 दिसंबर सुबह चार बजे एक अज्ञात वाहन ने रास्ता पार कर रहे मृग प्रजाति के एक नर हिरण को जोरदार टक्कर मारी, जिसमें हिरण की जगह पर ही मौत हो गई। इस प्रकरण में वन विभाग से मिली जानकारी के अनुसार विभाग को सुबह आठ बजे इस घटना की खबर मिलते ही दिग्रस वन विभाग के कर्मचारियों ने घटनास्थल का रुख किया और पंचनामा कर हिरण के शव को पोस्टमार्टम के लिए दिग्रस के पशु वैद्यकीय अस्पताल रवाना किया। पोस्टमार्टम के बाद हिरण के शव को आष्टा वन परिक्षेत्र में दफनाया गया। इस समय वन अधिकारी कुणाल निमकर, एस के वाघमारे, दरोगा वन रक्षक पंकज बाणपुरे, वन मजदूर सिराज खान, घनश्याम राठौर, आसिफ पठान आदि उपस्थित थे। सूत्रों ने बताया कि दिग्रस वन विभाग कार्यालय ने अज्ञात वाहन चालक के खिलाफ वन्य जीव सुरक्षा कानून के तहत मामला दर्ज कर लिया है। सूत्रों की माने तो आर्नी दिग्रस रोड पर स्थित कलगांव फाटे के पास हुई उपरोक्त सड़क दुर्घटना में अज्ञात वाहन की जोरदार टक्कर में मृत हिरण के मुंह पर गहरी चोट लगी, जिस वजह से हिरण की जगह पर ही मौत हो गई। इस बात से अंदाजा लगाया जा सकता है कि अज्ञात वाहन चालक वाहन को न सिर्फ बेहद तेज गति से बल्कि लापरवाही से दौड़ा रहा होगा। यह हादसा इतना भीषण था कि न सिर्फ हिरण के मुंह पर गहरी चोटें आईं, बल्कि हिरण के सींग भी टूट गए थे। इस घटना के बाद हरकत में आते ही वन विभाग ने अज्ञात वाहन की तलाश जारी कर दी है। BCN news के लिए दिग्रस से जुबेर खान की रिपोर्ट।